Hello and hi everyone, स्वागत है फिर से एक mock test का साथ में। लेकिन आज मैं लेके आया हूँ जनरल इंग्लिश का mock test। अगर आप APSSB exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, कंबाइंड सेकेंडरी लेवल और combined higher secondary level examination के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये mock test को आप जरूर अंत तक देखिएगा। यहाँ से आपको बहुत कुछ आइडिया मिलेंगे, क्योंकि हमने जो लेटेस्ट सिलेबस है APSSB का वही से ही देख के क्वेश्चन बनाया है और प्रीवियस ईयर से भी क्वेश्चन देख के बनाया है। तो ये mock test आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको पता है आपका रिटन एग्जाम में जनरल इंग्लिश का 100 मार्क्स का आएगा। ऑलराइट, जनरल इंग्लिश का 100 मार्क्स होगा। आपको ये जनरल इंग्लिश 100 मार्क्स, इससे भी आपको पास होना है, हर एक सब्जेक्ट में पास होना है। तो ये mock test बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो हम आज का वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं, लेकिन इनसे पहले मैं कॉम्बो ऑफर का बारे में थोड़ा कुछ बता देता हूँ। जो भी अब तक कॉम्बो ऑफर नहीं लिया है, ओनली आर एस फोर हंड्रेड में आप ले सकते हैं, जिसमें आपको मिलेगा questions bank of general English और एलिमेंट्री मैथ्स। और अगर ये दोनों को आप लेते हैं तो आपको G.K फ्री मिलेगा, जहां पर हिस्ट्री फॉर इकोनॉमिक्स ज्योग्राफी का मोर देन 4000 एमसीक्यूज है विथ solution. आप घर में पढ़ते रहना है, आपके लिए प्रिपरेशन आराम से हो जाएगा। तो आज का वीडियो जल्दी से शुरू कर लेते हैं। मैं हूं Apka Apna Local Teacher Modi Sir. Now let's begin. आज का इंग्लिश का mock test में हम अलग स्टाइल से करके देखते हैं। यहाँ पर हम ऐसे करेंगे, मुझे लगता है आप लोग मेरा जेन्युइन, अ, व्यूअर से आप सच्ची में आप दिल से प्रिपरेशन कर रहे हैं उन exams के लिए, तो मैं आपके लिए एक तक्स बना देता हूँ। तक्स ऐसा होगा कि जितने भी आज का ये mock test है, जनरल इंग्लिश का mock test में आप पढ़ रहे हैं, हम ऐसे करेगा कि यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस होंगे मैं आपको 2 सेकेंड का पहुँच दूंगा, मन से आंसर बना लेना है और कैलकुलेट करना है आप है कितना कर पाया, मैं इससे पता चलूंगा आपका प्रिपरेशन किस लेवल पे जा रहा है। ऑलराइट, तो बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाले हैं और आज का इस वीडियो में मैं शॉर्ट एक्सप्लेनेशन भी दूंगा ताकि आपका माइंड में हमेशा रहे, आप ना भूले। तो फटाफट से जल्दी से शुरू कर लेते हैं। वंस अगेन मैं हूँ Apka Apna Local Teacher Modi Sir. Now let's begin. तो पहला क्वेश्चन में आप देखिएगा 4 वर्ड्स यहाँ पर दिया है, आपका एग्जाम में भी ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे और ये 4 वर्ड्स में मिस स्पेलिंग है, स्पेलिंग गलत है, तो आपको लेकिन सही स्पेलिंग को पहचानना है। तो यहाँ पर थोरोली का सही स्पेलिंग आपको पहचानना है। चलिए देख के देखते हैं। तो आपको मैं 2 सेकेंड का पॉज दे देता हूँ, जल्दी से आप, आ, सोच लीजिएगा आपका मन में। 1 2 3 4 5। ऑल राइट, तो यहाँ पर टोरोली का सही स्पेलिंग है वो है आंसर होगा option number B, B is the right answer. Thoroughly क्या है? थोरोली हम जैसे कि मैं एक एग्जांपल बता देता हूँ, to study a subject thoroughly, to do anything thoroughly, ठीक है। तो ऐसे करके हम सेंटेंस बना लेता है थोरोली का। ऑल राइट, तो थोरोली ये होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, वही 4 ऑप्शन दिया है, 4 वर्ड्स दिया है, उसका जो करेक्ट स्पेलिंग है उसको आपको चूज करना है। तो यहाँ पर देखिएगा, शायद यहाँ पर फेनोमेनन का सही स्पेलिंग आपको देखना है और मैं आपको टाइम देता हूँ। रेडी, 1 2 3 गो। 1 two three four five. शायद आपने मन में आंसर बना लिया होगा, इसका आंसर होगा C is the right answer. Phenomenon. Phenomenon क्या है? कोई भी एक नेचुरल इवेंट्स, जो भी नेचुरल फेनोमेनन लीव और remove from a place considered dangerous, वो क्या होगा? इसका सही आंसर आपको ढूंढना है और आपको मैं टाइम देता हूँ, जल्दी से आप अपने मन में आंसर बना लीजिएगा। चलिए start now, one two three four five. शायद आपने आंसर मन में बना लिया होगा, लेकिन इसका सही आंसर है एवैक्यूएट। ठीक है, evacuate is the right answer. Evacuate होता है लीव और रिमूव फ्रॉम ए प्लेस और कंसिडर्ड डेंजरस प्लेस। कोई भी एक डेंजरस प्लेस हो गया या, uh, जैसे कि मतलब नेचुरल अर्थक्वेक फ्रॉन जोन हो गया या लैंडस्लाइड का फ्रॉन जोन हो गया, तो ऐसा में क्या करता है वो एवैक्यूएट करना पड़ता है सारा घरों को, सारा बैल बकरी कैटल्स को, तो हम इसे एवैक्यूएट्स कहते हैं। ठीक है, लीव और रिमूव फ्रॉम ए प्लेस। और यहाँ पर जो, आ, दिया गया है एबेट, एबेट का होता है अवॉइड डूइंग समथिंग, कुछ चीज़ करने का वो अवॉइड करना, और अवॉइड तो मालूम है जैसे कि हम अवॉइड करते हैं कि नहीं। और एक होता है एक्सटर्मिनेट, एक्सटर्मिनेट का होता है जैसे कि to kill a large group of people और एनिमल, उसे हम एक्सटर्मिनेट कहता है। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिएगा, a person pretending to be somebody he is not. तो क्या होगा, एक पर्सन है, एक आदमी है जो खुद को बहाना बनाता है कि वो नहीं है। ठीक है, तो उसका क्या आंसर होगा, वो होगा, आप मन बना लिया होगा तो उसका आंसर होगा डी इम्पोस्टर। इम्पोस्टर होगा जैसे कि प्रिटेंड करता है वो पर्सन जो कि to be a somebody but he is not. ठीक है, तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम देखेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको दिया है यहाँ पर डायरेक्शंस, ये डायरेक्शंस को आप पढ़ना है। In the following questions some part of the sentence may have errors, बहुत इंपॉर्टेंट है, एरर से आपका जरूर एग्जाम में आएगा एरर्स। ठीक है, तो यहाँ पर find out which part of the sentence has an error and select the appropriate option. यहाँ पर फाइव ऑप्शन दिया है, उनमें से आपका अगर एरर है तो आपको एरर, अगर एरर है तो आप यहाँ पर फोर ऑप्शन दिया है चूज करना है, अगर नो एरर है तो आपको ई में जा सकता है ये सेंटेंस में, अगर बिल्कुल एरर नहीं है तो। तो सेंटेंस हम बना के देखते हैं। सेंटेंस है the company has announced a bonus for all employee who achieve their sales target. इसका क्या ऑप्शन होगा, आप ऑप्शन बना लीजिए मन में फटाफट से, आपको मैं टाइम देता हूँ। रेडी, वन टू थ्री गो। तो इसका आंसर होगा, तो होगा वो होगा C, C is the right answer. Employ, employ में इसका गलत है, एरर है। ठीक है, जैसे the company has announce a bonus for all employees, S होगा यहाँ पर, all employees who achieve their sales target. यहाँ पर आंसर है आपका सी, सी में एरर था क्योंकि यहाँ पर एस नहीं दिया गया था, ठीक है, एम्प्लॉइज होगा प्लूरल में। तो अगर इसका एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं correct option is C. The, the word employee होता है must be replace the employees to make it grammatically correct sentence. अगर हम ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस बनाने के लिए एम्प्लॉय को हम एम्प्लॉइज कर देते हैं, प्लूरल में कर देते हैं, तो इसलिए option C is the correct answer. आप अच्छे से जूमिंग करके देखिएगा इसका एक्सप्लेनेशन। और यहाँ पर नंबर सेवन में दिया है एवरीवन एडमायर्स दीपा। एवरीवन क्या करता है, दीपा को एडमायर्स करता है, बिकॉज किस लिए, of her ability to generate so good, so good ideas. और ई में दिया है नो एरर। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, क्या इसमें अगर, अगर आपको एरर नज़र आ रहा है तो आप ये फोर ऑप्शन देखिए, अगर आपको एरर नहीं आ रहा है तो आप सी में नो एरर दे सकते हैं। और आपका टाइम, आपका टाइम चालू होता है, अब आप मन में फटाफट से बना लीजिएगा। रेडी, वन टू थ्री गो। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है D is the right answer. D is the right answer मतलब डी में क्या है आपका गलत है, सो गुड आइडियाज नहीं होगा। जैसे कि आप सेंटेंस में देखिए, देखिएगा एवरीवन एडमायर्स दीपा, हर कोई दीपा को एडमायर्स करता है because of her ability to generate so good ideas. So नहीं होगा, इसमें होगा सच गुड आइडियाज, ठीक है, सच गुड आइडियाज। तो इसका आंसर था आपका डी, सो गुड आइडियाज जो गलत है, एरर है, तो हम उसे सच गुड आइडियाज डाल सकते हैं, ठीक है, ऑलराइट। तो इसका सही आंसर है सो गुड आइडियाज। तो इसका एक्सप्लेनेशन अगर चाहिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं सुंदर से बना के दिया है। So good ideas must be replace with such good ideas to make sentence grammatically correct one. Alright, आप ये, अ, इसको नोट कर सकते हैं आपका कॉपी में। अगर ने-, अ, नेक्स्ट में चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट में। It is the government, it is the government responsibility to provide athletes with the necessary facilities for their training. अगर नो एरर है तो आप ई को डाल सकते हैं, अगर एरर है तो आप फोर ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। नाउ टाइम स्टार्ट। शायद आप मन में बना लिया होगा, लेकिन यहाँ पर भी मैं एरर नजर आ रहा है। यहाँ पर एरर कौन सा है, यहाँ पर आप लग रहा होगा कि it is the government responsibility to provide athletes with the necessary facilities for your training, आपको सही लग रहा होगा, लेकिन इसका गलत कहाँ पर है, ए में है। इट इज द गवर्नमेंट नहीं होगा, ठीक है, it is the government responsibilities. अगर गवर्नमेंट रेस्पॉन्सिबिलिटीज आएगा तो यहाँ पर आप या में आंसर होना है, मतलब आपका सही ग्रामेटिकल करेक्शन होना है, गवर्नमेंट्स एपोस्ट्रोफिस एस डालना है, गवर्नमेंट्स रेस्पॉन्सिबिलिटीज, ठीक है, गवर्नमेंट्स का रेस्पॉन्सिबिलिटीज, तो ये सही इसका सेंटेंस होगा, it is the government's responsibilities. तो इसलिए A is the right answer, A में एरर था। ऑलराइट।
तो इसका एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप यहाँ पर देख सकता है। और अब क्वेश्चन नंबर 9 में देखिएगा, आपको फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ पर, अ, पूछा गया है, आप यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर सेंटेंस दिया है, Ram was praised for his leadership. यहाँ पर आपको डालना है, ये फोर ऑप्शन यहाँ पर दिया है, फटाफट से आप अपना मन में आंसर बना लीजिएगा। अगर बना लिया है तो ठीक है। यहाँ पर इसका आंसर होगा Ram was praised for his leadership. क्या होगा? Ram was praised for his visionary leadership. All right, answer होगा visionary leadership. Imaginary, magical and broad नहीं होगा, इसका होगा answer 2 is the correct option. All right, तो नेक्स्ट में चलते हैं। Select the most appropriate option to fill in the blank. ये फिल इन द ब्लैंक्स में वही आपको जिसको अप्रोप्रिएट लग रहा है आपको ऑप्शन में डालना है। The doctor directed the nurse to administer an medicine to the patient. फटाफट से आप आंसर बना लीजिए। शायद आपने आंसर बना लिया होगा, तो इसका सही आंसर है the doctor directed the nurse to administer an, इसका आंसर होगा an alternative, an alternative medicine to the patient. ठीक है, डॉक्टर ने डायरेक्टेड किया नर्स को कि उसे अल्टरनेटिव मेडिसिन देना है पेशेंट को। Right, alternative medicine. Question number 11 में देखिएगा, select the most appropriate option to fill in the blanks. वही आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरना है, इन अप्रोप्रिएट ऑप्शन यहाँ पर देखना है। शायद ये आप गलत भी कर सकते हैं, सही भी कर सकते हैं। फटाफट से शुरू करते हैं हम, और आपका टाइम स्टार्ट होता है आप। If you try to do something every day, you will progress. Hold होगा, गेट होगा, मेक या कैच। फटाफट से आपका मन में बना लीजिए। शायद आप बना लिया होगा, आई थिंक आपने बना लिया होगा। If you try to do something every day you will get progress. लेकिन गेट नहीं होगा, ये गलत है मेरे दोस्तों। Get is, get will be the wrong answer. Grammatically get नहीं होगा। Right, make is the correct answer. यहाँ पर गेट किस लिए नहीं होगा? गेट का होता है जैसे कि मीनिंग क्या है गेट का? गेट का होता है जैसे कि टू ऑब्टेन, है कि नहीं, टू ऑब्टेन समथिंग, कुछ ऑब्टेन पाना। जैसे कि टू बाय खरीदना, जैसे कि, अ, आप, अ, मेरा जैसे कि कॉम्बो ऑफर को बाय कर सकता है, जैसे कि आप अर्न कर सकता है, ठीक है, आप, अ, कमा सकता है, अर्न समथिंग कर सकता है। गेट का ये मीनिंग होता है। लेकिन मेक का मीनिंग होता है जैसे कि होता है आपका टू क्रिएट, है क्या, टू क्रिएट, कुछ से आप नया से क्रिएट करना है कि नहीं, टू फोर्स, ठीक है, टू फोर्स लाना, आप पट-, अ, अपना बल बूटे से अपना कुछ कमाना, और टू कॉज समथिंग हैपन, वो चीज़ होने का कारण मेक होता है, ठीक है। तो ये होता है डिफरेंस। तो यहाँ पर ग्रामेटिकली अगर कहा जाए तो make is the right answer. If you try to do something every day you will make progress, आप प्रोग्रेस होगा, ठीक है। जैसे कि हम और एक एग्जांपल लेगा, जैसे कि we were not finish yet, हमने अब तक फिनिश नहीं किया है, but we were making progress, लेकिन तो make is the right answer. Question number 12 में देखिएगा, his success is worthy of, तो फटाफट से इसका आंसर बना लीजिएगा, worthy of copying, एम्फिंग, सिमुलेशन या एमुलेशन। तो इसका आंसर होगा, बना लिया होगा आप मन में, इसका आंसर होगा emulation is the right answer, not simulation. D is the right answer, his success worthy of emulation. Alright, emulation is the right answer. और यहाँ पर 14 नंबर में देखिएगा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है यहाँ पर भी। A person who knows many foreign language, एक पर्सन है जो बहुत सारा फॉरेन लैंग्वेज जानता है, तो हम उसे क्या कहते हैं? क्या वो लैंग्वेज होगा, ग्रामरियन होगा, या फेलिग्लोट होगा, या बाई, बाई, बाईलैंग्वेज होगा? आप आंसर बना लिया होगा, इसका आंसर होगा पॉलीग्लॉट, ठीक है। Polyglot is the right answer. जो बहुत सारे फॉरेन लैंग्वेज जानते हैं तो उसे हम पॉलीग्लॉट कहते हैं। लैंग्वेज हो गया जैसे कि मतलब हो गया, आ, हु नोज, जैसे कि स्टडी ऑफ द लैंग्वेज, ठीक है, लैंग्वेज के बारे में पढ़ना और लैंग्वेज हो गया, ठीक है, ऑलराइट। ग्रामरियन हो गया जैसे कि मतलब ग्रामर के बारे पढ़ता है, है कि नहीं, जो ग्रामर के बारे पढ़ता है। बाईलिंगुअल हो गया जैसे कि मतलब the person who speak two language, who can able to speak the two language, दो लैंग्वेज जो एबल, uh, स्पीक कर सकता है, हम बाईलिंगुअल कहता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा पॉलीग्लॉट। 14 में देखिएगा साइनोनिम है आपका, साइनोनिम मतलब क्या है, वर्ड मीनिंग, ठीक है, इसका होगा आपका वर्ड मीनिंग। तो वर्ड मीनिंग आपका एम्बेजल का वर्ड मीनिंग फटाफट से आप यहाँ पर देखिएगा कौन सा होगा, फटाफट से मन में बना लीजिएगा। आई थिंक आपने बना लिया होगा। एम्बेजल का मीनिंग होगा misappropriate, misappropriate is the right answer. Alright, balance नहीं होगा, रेम्यूनरेट भी नहीं होगा और क्लियर भी नहीं होगा। Misappropriate is the right answer embezzle का। एंड 15 में देखिएगा ब्रीफ का आंसर क्या होगा। ब्रीफ का आपको मीनिंग निकालना है, सिनोनिम निकालना है। फटाफट से आपका आंसर बना लीजिएगा, क्या लिमिटेड है, स्मॉल है, लिटिल है, शॉर्ट है। आप शायद बना लिया होगा, बहुत ही इजी है। इसका आंसर होगा short is the right answer. Brief का होता है मतलब शॉर्टली, ठीक है, मतलब ब्रीफली या शॉर्टली। तो यहाँ पर हमने सारा क्वेश्चन सॉल्व किया जो कि आपका एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही आपका एग्जाम में आएगा। और अपना जो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता दीजिएगा आप कितना सॉल्व कर लिया आउट ऑफ 15 में से, तो मुझे पता चलेगा आपका प्रिपरेशन लेवल कितना हद तक जा रहा है। इनसे पहले मैं फिर से याद दिला दूं, कॉम्बो ऑफर है, आपको मिल सकते हैं। आप ये क्यूआर कोड देख रहा होगा या फिर स्कैन कीजिए। स्कैन करने के बाद जो 400 रुपीज़ से पेमेंट करने के बाद यहाँ पर मुझे व्हाट्सअप कर दिया, मैं आपको पीडीएफ फाइल कंप्लीट भेज दूंगा। ऑलराइट, तो यहाँ पर समाप्त होता है और फिर से मैं लेके आऊँगा mock test, कोई भी सब्जेक्ट का लेके आ सकता है। Thanks for watching, do share and subscribe. Bye bye, take care and study your.